तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आप सभी लोग मेरे यूट्यूब चैनल yes pharma gyan में आप सभी का स्वागत है। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो मैं आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि नॉर्मल बुखार एवं सामान्य बुखार में आप क्या करें, कौन-कौन सी medicine का उपयोग करें। सबसे पहले बात करते हैं कि बुखार होती क्या है। बुखार एक ऐसी कंडीशन है जो आपके शरीर का तापमान बढ़ जाता है। नॉर्मल टेम्परेचर होती है सैंतीस डिग्री सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट की बात करते हैं तो 98.6 फ़ारेनहाइट्स होती है। अब हम बात करते हैं फीवर के कुछ लक्षण के बारे में, जैसा कि आपके ताप शरीर का तापमान बढ़ जाना एवं कमजोरी आना, थक थकान लगना, सिर में दर्द होना, पूरे शरीर में बॉडी पेन होना, कपकपी एवं ठंडी लगना, यह कुछ सिम्टम हुए आपके बुखार की। एवं कुछ कारण हैं जिनके कारण आपको बुखार आती है। किन किन कारण के कारण आपको बुखार आती है? तो बार बार आपको बुखार आती है तो यह बैक्टीरियल एवं वायरल के इन्फेक्शन के कारण होता है। एंड सबसे आप मुद्दे पे आते हैं, इनके इलाज एवं समाधान कैसे पाएँ। तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुछ जैसा कि paracetamol है, paracetamol यह 500 सौ एम जी पर है एंड paracef है, यह paracetamol का कॉम्बिनेशन होता है। Intemol 500 mg, Dolo 500 mg एवं calpol 500 mg पर आपको मिल जाएंगी। अब हम बात करते हैं इनके you dose के बारे में कि इनका डोज डोज क्या है। तो आपको क्या करना है, खाना खाने के बाद एक गिलास पानी में आपको एक tablet खाना है। इसको मुंह में घुलाना नहीं एवं क्रश नहीं करना, डायरेक्ट आपको निगल जाना है। निगलने के बाद आपको आराम से रेस्ट करना है। रेस्ट करने के बाद यह डिजॉल्व होगा, ब्रेक डाउन होगा, उसके बाद आपके शरीर को एक्शन मिलेगा। आपको 10 से 20 मिनट के बाद आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि आपकी बुखार ठीक हो गई है कि नहीं। बात करते हैं इनको, इन टेबलेटों के कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसा कि आप बिना खाना खाए या खाली पेट आप इसको खाना खा tablet का उपयोग करते हैं तो आपको वोमिटिंग होगी, मतली होगी, कुछ डिजनेस आएंगी, सर में दर्द होगा, बस होगा, इतना ही इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। कुछ सावधानियाँ कुछ सावधानियाँ बरतें। कौन कौन सी सावधानियाँ हैं? इन टेबलेटों का उपयोग करने के बाद आप शराब का उपयोग ना करें, पान का उपयोग ना करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो comment बॉक्स में ज़रूर डालें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video. मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय भोलेनाथ।